शुरुआत करते हैं एक स्ट्रैटेजी के साथ। जैसे मैंने आपको बताया था कि मेरी खुद इस एग्ज़ाम जर्नी में मैंने क्या-क्या चीज़ों का इस्तेमाल किया जिसकी वजह से एग्ज़ाम को पास करना मेरे लिए मुमकिन हो पाया। वो सब चीज़ें मैं आपसे धीरे-धीरे शेयर करता रहता हूँ कि करंट अफेयर्स की तैयारी कैसे करनी चाहिए, किस तरीके से स्ट्रैटेजी आपकी होनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें आप अपनी प्रिपरेशन के दौरान अपनी रोज़मर्रा की जो आपका शेड्यूल आपने बनाया और उसको कैसे पूरा करना है उसके अंदर लेकर आ सकते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ जो मैंने खुद अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट में सीखी साइकोलॉजी के अंदर, वो मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ। और ज़्यादातर अगर आप देखेंगे जो भी स्ट्रैटेजीज हम शेयर करते हैं वो साइकोलॉजी बैक्ड ही होती है। तो यहाँ पर देखिए, जब हम बात करते हैं ह्यूमन मेमोरी की भी और ह्यूमन ब्रेन की भी, तो ब्रेन के अंदर बात करें तो दो तरीके के यहाँ पे सब पार्ट्स होते हैं। एक होता है आपका प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स और एक आपका होता है limbic system. So limbic system जो है ये एक तरीके से, अब इसमें इसको हम कैसे यूज़ करेंगे अपनी प्रिपरेशन को बेहतर करने के लिए वो मैं आपको समझाऊंगा। पहले इनका थोड़ा सा कैरेक्टर समझना जरूरी है, इसको हम दो से तीन मिनट के अंदर कवर करेंगे। तो लिम्बिक सिस्टम जो है ये खास तौर पर अपनी फीलिंग्स के लिए, मतलब जितनी भी फीलिंग्स वाली चीज़ें होती हैं, इमोशंस होती हैं, उसके लिए जाना जाता है, ठीक है। और आप कह सकते हैं कि इसको एक चाइल्ड से आप कंपेयर कर सकते हैं। दूसरी तरफ प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स जो होता है, ये नाम पी से शुरू हो रहा है तो याद रखने का तरीका ये, इसके अंदर सारी प्लानिंग होती है, लॉजिकल डिसीजंस, रैशनल डिसीजंस जो होते हैं वो सारे यहीं पे ही होते हैं। तो एक तरफ हमारा लिम्बिक सिस्टम है जहाँ पर आ, इम, जो इमोशनली चार्ज होते हैं, जो इमोशंस होते हैं वहाँ से जनरेट होते हैं, और दूसरी तरफ हमारा प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स है जो कि मोर मैच्योर ब्रेन कहा जा सकता है। जितनी प्लानिंग होती है, जितना एनालिसिस होता है, जितने लॉजिकल डिसीजंस लिए जाते हैं वो यहाँ लिए जाते हैं, ठीक है। और जितना इमोशंस होता है वो फीलिंग्स वाला सारा एरिया यहाँ पर आता है, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा मैच्योर एरिया माना जाता है ब्रेन का, ठीक। So for example let's say कि आप पढ़ाई कर रहे हैं और अभी आपको पढ़ाई करते करते 20 से 25 मिनट हुए, आपने कोई चैप्टर जो था वो शुरू किया और चैप्टर के अंदर 10 पेजेस थे, आप 3 पेजेस कंप्लीट कर चुके हैं, 20 मिनट्स हो चुके हैं और आपको ये पता था कि मैं पूरा चैप्टर करूंगा तभी मैं उठूंगा और फिर उसके बाद जो नेक्स्ट एक्टिविटी आपने डिसाइड करी होगी वो मैं करने वाला हूँ। अभी 3 पेजेस के बाद ही क्या होता है, एक नोटिफिकेशन आता है आपके मोबाइल के ऊपर, ठीक है। अब क्या होगा, आपका लिम्बिक सिस्टम आपको क्या कहेगा, लिम्बिक सिस्टम आपको यही कहेगा कि ठीक है फ़ोन को उठाओ और नोटिफिकेशन को पढ़ लो। लेकिन दूसरी तरफ आपका प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स क्या कहेगा, आपको प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स कहेगा कि नहीं, मैंने एक शेड्यूल बनाया है, मुझे इतने टाइम में इस चीज़ को पूरा करना है, तो मैं फ़ोन को नहीं यूज़ करूंगा, मुझे अपना पहले जो भी टारगेट मेरे को मिला है, क्योंकि ये गोल ओरिएंटेड होता है काफ़ी, मुझे अपने टारगेट को यहाँ पर कंप्लीट करना है, ठीक है। सिमिलरली, चलो ये तो नोटिफिकेशन की बात हुई। कई बार ऐसे भी होगा कि तीन पेजेस कंप्लीट करने के बाद आपका ब्रेन आपको कहेगा कि चलो ठीक है थोड़ा सा रेस्ट ले लेते हैं, पिछले 20 मिनट 25 मिनट आधे घंटे से 40 मिनट से पढ़ाई कर रहे हैं, थोड़ा सा रेस्ट लेने में कोई दिक्कत नहीं। ये सब चीज़ें कहाँ से आएंगी, ये सब चीज़ें आएंगी यहाँ से, लिम्बिक सिस्टम से। प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स क्या कहेगा कि नहीं, मुझे पता है कि मेरे को 10 पेजेस कंप्लीट करने है, ये टारगेट पूरा करना है, तो और अगर मैं यहाँ पर टारगेट पूरा नहीं कर पाऊंगा तो जो पूरे दिन का शेड्यूल का मैंने टारगेट बनाया है, पूरे दिन का शेड्यूल जो मेरा है जिसमें मुझे सब्जेक्ट्स को भी कवर करना है, करंट अफेयर्स को भी कवर करना है, वो मैं नहीं कर पाऊंगा। तो प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स आपको क्या कहेगा कि नहीं, ये पूरा आप तीन से लेकर मतलब दस पेजेस पूरे कंप्लीट करिए, पूरा चैप्टर यहाँ पर आपको कंप्लीट करना है, उसके बाद ही उठना है, ठीक है। तो एक तरीके का कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर चलता रहता है, किसके बीच में, प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स एंड आपके लिम्बिक सिस्टम के बीच में। लेकिन ये देखा गया कि बहुत बार क्योंकि इमोशनली चार्ज होता है और बहुत से लोग आप जानते हैं कि इमोशनल बेस्ड डिसीजंस लेते हैं और इसी वजह से लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो वो कर सकते थे वो नहीं कर पाते हैं। तो 99.9% लोग जो होंगे या होते हैं वो फीलिंग बेस्ड डिसीजन लेते हैं। फीलिंग बेस्ड मतलब मुझे अभी ये करने में अच्छा लग रहा है तो मैं ये कर लेता हूँ, ठीक है। वो इमोशनल डिसीजंस ज़्यादा लेंगे और इसी वजह से वो कहीं ना कहीं जो उनकी प्लानिंग होगी, जो शेड्यूल उन्होंने बनाया होगा, वो फेल होता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। ऐसे काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट्स भी हो चुके हैं, एक्सपेरिमेंट्स हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन जब हम प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स के हिसाब से चलते हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम ग्रेटिफिकेशंस को डिले कर सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं, ग्रेटिफिकेशंस को डिले कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही ग्रेटिफिकेशन हमें मिलता है हम उसे लेने के लिए दौड़ पड़ते हैं, ठीक है, चाहे हम पहले से ही एक काम को क्यों ना कर रहे हों। और इसी वजह से बहुत सारे लोग आप देखेंगे वो चाहे एग्जाम की बात कर लीजिए या लाइफ में जो भी गोल अपना सेट करते हैं उसे अचीव नहीं कर पाते हैं और फिर दूसरे लोगों को ब्लेम करते हैं या फिर सिचुएशंस को ब्लेम करते हैं। But the major reason is कि जब भी ग्रेटिफिकेशन दिया गया, जो लोग सक्सेसफुल होते हैं वो उसे डिले कर देते हैं, लेकिन ये लोग नहीं कर पाते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आता है कि हमने ये समझ तो लिया कि किस तरीके से प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स और किस तरीके से लिम्बिक सिस्टम काम करता है, बट अब इसका इस्तेमाल अपनी प्रिपरेशन के अंदर कैसे यूज़ किया जाए, क्योंकि जब भी नोटिफिकेशन आता है या फिर जब भी ऐसा लगता है कि चलो बस अब तीन चार पेजेस पढ़ लिए, आधा घंटा पढ़ाई कर ली, चालीस मिनट पढ़ाई कर ली, अब रुक जाते हैं, थोड़ा रेस्ट करते हैं, पाँच मिनट का रेस्ट ले लेते हैं। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि वो पाँच मिनट का रेस्ट दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधे घंटे का, एक घंटे का भी हो जाता है, जिससे पूरे दिन का जो शेड्यूल होता है वो बिगड़ जाता है। तो इसे फिर ठीक कैसे करें? देखो, जैसे आप जिम में जाते हैं, जिम में ये एक्सपेक्ट नहीं किया जाता कि पहले दिन जाकर या पचास किलो वजन उठाना शुरू कर देंगे। हाँ, अगर आप पहले से प्रैक्टिस कर रहे हैं, जा रहे हैं तो एक अलग बात है, लेकिन इनिशियली तो ये माना जाता है कि शुरुआती दौर में तो आप कम ही वजन उठाएंगे, पाँच किलो, सात किलो, दस किलो, लेकिन धीरे धीरे जब आप रेगुलर बेसिस पे कंसिस्टेंटली जिम जाते रहेंगे तो वहां पर फिर क्या होगा, धीरे धीरे आपकी कैपेसिटी बढ़ेगी, रेजिस्टेंस बढ़ेगा और फिर आप ज़्यादा वजन भी उठा पाएंगे। वही चीज़ हमें यहाँ पर करनी है। जब आपको पता है कि आप यहाँ पर तीन पेजेस पढ़ रहे हैं या फिर आधा घंटा पढ़ रहे हैं, उसके बाद एक रेजिस्टेंस दिमाग में आ रहा है, दिमाग में क्या आ रहा है कि चलो बस करते हैं, अभी थोड़ा सा रेस्ट ले लेते हैं। आपको सिर्फ अपने ब्रेन को इतना ट्रिक करना है कि तीन पेजेस हो गए, एक पेज और करूंगा फिर मैं रेस्ट ले सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे अगर दस पेज कहेंगे तो लिम्बिक सिस्टम वैसे ही नहीं करने देगा आपको, तो आप कहें कि चलो एक पेज और कर लेता हूँ फिर मैं रेस्ट ले लूंगा। इसमें दोनों सिस्टम आपके मान जाएंगे, ये भी मान जाएगा ये भी मान जाएगा। लेकिन एक चीज़ और है, एक मैजिक होगा जब आप फोर्थ पेज को कंप्लीट कर रहे होंगे, चौथे पेज को कंप्लीट करने के बाद बहुत सारे लोग ऐसा एक्सपीरियंस करेंगे कि फिर ये वाली चीज़ दिमाग में आएगी ही नहीं, फिर आप फिफ्थ पेज भी कर जाएंगे, सिक्स्थ भी कर जाएंगे, सेवन्थ भी कर जाएंगे, एट्थ भी कर जाएंगे। मान लो चौथे पेज को कंप्लीट करने के बाद भी दिमाग में आ रहा है कि रेस्ट लेना है, ले लो, कोई बात नहीं, क्योंकि अगली बार जब भी इस तरीके की चीज़ आएगी तो आप एक पेज और एक्स्ट्रा करेंगे कि मैं फिफ्थ पेज को कंप्लीट करूंगा चैप्टर के, उसके बाद ही फिर मैं रेस्ट लूंगा, ठीक है। लेकिन बहुत बार ये चीज़ देखी गई और आप इसे प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, ट्राई भी कर सकते हैं, इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। चाहे आप आंसर राइटिंग भी कर रहे हो, आपने ये सोचा कि मैं दो ही पेज लिखूंगा या एक ही पेज लिखूंगा, फिर आपने ये डिसाइड किया जब आप रुकने वाले थे कि एक काम करता हूँ, एक पैराग्राफ और लिख लेता हूँ, ठीक है। और जब वो आप एक पैराग्राफ और लिखेंगे फिर आपका और ज़्यादा लिखने का मन करेगा, फिर वो जो रेजिस्टेंस दिमाग में आई थी वो चली जाएगी। ये कुछ कुछ अगर आप देखें स्लीप के जैसे काम करता है। जैसे कई बार क्या होता है ना, आपको नींद आ रही होती है लेकिन आप उसे डिले कर देते हैं, किसी वजह से नहीं सोते हैं। दस मिनट अगर आप उस चीज़ को कंट्रोल कर लेते हैं तो क्या होगा, फिर आधा घंटा एक घंटा हो सकता है और भी ज़्यादा देर नींद आती ही नहीं है। कुछ इस तरीके से ये चीज़ें काम करती है कि जब भी ब्रेन आपको सिग्नल दे रहा है रुकने के लिए, अगर आप नहीं रुकते हैं, उसको सरपास कर देते हैं, तो आप देखिएगा उसको सरपास करने के बाद वो रेजिस्टेंस काफ़ी हद तक कम हो जाती है। और जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं वो ये चीज़ करते हैं कि जब भी, क्योंकि देखिएगा 99.9% लोग क्या करेंगे, जब भी दिमाग में आएगा कि चलो अब बस हो गया, बहुत हो गया, तो वो क्या करेंगे, वो रुक जाएंगे। लेकिन ये लोग जो कि प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स से गाइडेड होते हैं, रुकते नहीं हैं। तो जब आप तैयारी कर रहे हैं तो इस स्ट्रैटेजी को ज़रूर अप्लाई करिएगा। It will separate you from 99.9% of the people. और एक बार जब ये आपकी आदत बन जाएगी फिर आपके शेड्यूल्स भी फॉलो होने शुरू हो जाएंगे।